माननीय yogi जी ने गरीब मुसलमानों को घर बनाई है, डबल डोज राशन दिया है, सड़कें बनवाई हैं।
तो यूपी का मुसलमान yogi जी के साथ है?
है, yogi जी के साथ है, वोट देता देता रहेगा। मैं भी मुसलमान हूँ। yogi जी अच्छा काम कर रहे हैं, जो अच्छा काम कर रहे हैं हम उनके समर्थन करेंगे।
देश में बहुत अच्छा काम हुआ है, देश के लिए वो yogi मोदी की जरूरत है आगे के लिए।
जी हम भी yogi जी की सरकार बनाने जा रहे हैं और फुल सपोर्ट है जी yogi जी।
देखो जी, माननीय मुख्यमंत्री yogi जी दोबारा से आ रहे हैं, उन्हीं की सरकार बनेगी।
मैं दिल्ली तक जाती हूँ दवाई लेने, कोई भी डर नहीं है, कहीं से कहीं तक कोई डर नहीं है। इकली जाती हूँ, इकली आती हूँ।
yogi मोदी जय सिया राम।
Akhilesh जी हैं वो अपने जब परिवार में ही संशोधन नहीं कर सकते।
yogi जैसा चेहरा मैं हिंदुस्तान में किसी और सीएम का मुश्किल ढूंढ पाऊँ।
शिकारपुर में इतना विकास हुआ है, सारी रोडें बहुत अच्छी बनी है। पहासू से शिकारपुर, जहांगीराबाद से शिकारपुर, खुर्जा से शिकारपुर।
नमस्कार, Capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। इस वक्त Capital TV की टीम पहुंची है बुलंदशहर के शिकारपुर सीट, जो बेहद ही अहम सीट है। सबसे पहले आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूं। तो 10 तारीख को क्या होगा, किसकी सरकार बनाने जा रहे हैं, किसको वोट करने जा रहे हैं आप?
देखो जी, माननीय मुख्यमंत्री yogi जी दोबारा से आ रहे हैं, उन्हीं की सरकार बनेगी। उनके पिछले जो पाँच साल का शासन रहा है, मुझे नहीं लगता कि पिछले जब से हमने होश संभाला, चालीस साल की उम्र हो गई कि ऐसा शासन हमने पहले कभी देखा हो। एक भी दंगा हमारे क्षेत्र में कहीं नहीं हुआ। पश्चिमी Uttar Pradesh में बहुत दंगे होते थे, साल में पाँच सात बार ऐसे काम होते थे, एक दंगा नहीं हुआ। मैनेज्ड क्राइम खत्म हो गया, जो राहजनी उल्टे सीधे जो वारदातें होती थी वो सब खत्म हो गई। रोजगार में सबसे अच्छी चीज़ ये हुई है, पहले पैसे लिए जाते थे और रोजगार दिया जाता था, आज वो चीज़ खत्म हो गई है। सरकार पूरे अपने लेवल पे प्रयास हो रही है कि भ्रष्टाचार ना हो। जो ट्रांसफ़र पोस्टिंग का एक बहुत बड़ा धंधा होता था वो धंधा खत्म हो गया है, पैसे लेकर वो सब चीज़ें नहीं होती हैं। तो इससे अच्छा शासन हमें नहीं लगता। अभी पीछे एक बहुत बड़ा आ, कोरोना काल निकला है, उस काल में भाजपा सरकार ने जो गरीब आम लोगों की जो मदद करी है, आज भी खाने की व्यवस्था।
तो आपका वोट भाजपा के साथ है। दादा, आपका वोट किधर जा रहा है, किसकी सरकार बनाने जा रहे हैं दस तारीख को आप?
yogi मोदी जिंदाबाद, yogi मोदी जिंदाबाद।
क्यों yogi मोदी जिंदाबाद?
देश में बहुत अच्छा काम हुआ है, देश के लिए वो yogi मोदी की जरूरत है आगे के लिए।
आगे भी yogi मोदी की जरूरत है। तो इस बार आप दस तारीख को yogi जी की सरकार बनाने जा रहे हैं? जी, आप किसकी सरकार बनाने जा रहे हैं?
जी हम भी yogi जी की सरकार बनाने जा रहे हैं और फुल सपोर्ट है जी yogi जी को।
तो yogi जी मोदी जी को सपोर्ट करने का कोई रीजन तो होगा ना कि क्यों सपोर्ट कर रहे हैं bjp को? रीजन बताएंगे दादाजी, बताइए।
मेरा नाम शौकत अली कुरैशी है, वार्ड सभासद हूँ भारतीय जनता पार्टी से।
जी। जी।
माननीय yogi जी ने गरीब मुसलमानों को घर बनाए, डबल डोज राशन दिया है, सड़कें बनवाई हैं।
तो यूपी का मुसलमान योगी जी के साथ है?
है, वो योगी जी के साथ है, वोट देता देता रहेगा। बहुत मुसलमान साथ है, मुसलमान साथ नहीं है। और ये तो सपा बसपा दूसरे तीसरे नंबर पर पड़ती हैं, अनिल शर्मा जीतेंगे।
जी, तो मुसलमान होके भी आप योगी जी का समर्थन कर रहे हैं?
मैं भी मुसलमान हूँ, योगी जी अच्छा काम कर रहे हैं, जो अच्छा काम कर रहे हैं हम उनके समर्थन करेंगे।
जी, काम अच्छा हो रहा है तो काम के नाम पे आप वोट करेंगे?
जी बिल्कुल, काम के नाम पे ही वोट करेंगे। और हमारे विधायक जी जो रहे अनिल शर्मा जी, पिछली बार उन्होंने पाँच साल में जो कार्य किए हैं, लगभग मैं पिछले 20 से 25 साल का अगर हम रिकॉर्ड उठा के देखें तो उतना काम पिछले 20-25 साल में नहीं हुआ जितना पिछले पाँच साल में माननीय अनिल शर्मा जी ने हमारे लिए किया है।
क्षेत्र में काफी काम हुआ है तो काम को देखते ही आप वोट करेंगे। क्या क्या ऐसे काम हुए हैं जिसके आधार पर आप वोट करने जा रहे हैं?
शिकारपुर में इतना विकास हुआ है, सारी रोडें बहुत अच्छी बनी है। पहासू से शिकारपुर, जहांगीराबाद से शिकारपुर, खुर्जा से शिकारपुर, क्षतिग्रस्त थी जो लोग एक घंटे में पहासू जाते थे, अब दस मिनट में पंद्रह किलोमीटर का सफ़र कर लेते हैं। और कोई भी जो हमारी भारतीय जनता पार्टी योगी जी ने काम किए हैं, और भी कोई भी सरकार नहीं कर सकती। सपा बसपा पर कुछ नहीं है, जातिगत हिंदू मुस्लिम कोई नहीं कर रहा। भारतीय जनता पार्टी सबका साथ सबका विकास किया है, सबको आवास दिए हैं, सबको भारतीय जनता पार्टी ने सबसे ज़्यादा योजना सब सब वर्ग को दिया है, किसी का साथ भेदभाव नहीं किया। जय हिंद, जय भारत, जय जय भाजपा, जय जय भाजपा, जय।
तो जय श्री श्री राम का नारा लगा रहे हैं, तो एक बार फिर से योगी को चाह रहे हैं आप भी?
योगी जी ने और आदरणीय मोदी जी ने जो हमारे देश के लिए किया है, हमारे हिंदुस्तान को वर्ल्ड लेवल पर नंबर वन पहुंचाने के लिए जो ये कार्य कर रहे हैं, मैं आदरणीय योगी जी, आदरणीय मोदी जी का धन्यवाद देता हूं। भ्रष्टाचार खत्म हुआ है सरकार में, भूमाफिया बिलों में छुप गए हैं। हमारी बहन बेटियां सड़कों पर पहले दबके निकलती थीं, अब खुल के कहीं भी जा सकती हैं, रात को बारह बजे भी कहीं भी जा सकती हैं। मकानों की सुविधाएं, शौचालयों की सुविधाएं, बिजली की व्यवस्था, सड़क को नितिन गडकरी जी ने।
लेकिन Akhilesh Yadav भी बहुत बड़े बड़े वादे कर रहे हैं कि मेरी सरकार बनेगी तो मैं 300 यूनिट फ्री बिजली दे दूंगा, बहुत वादे हो रहे हैं।
ऐसा है, Akhilesh Yadav जी तो वादे करेंगे, पिछली बार भी आए टोंटी चुरा करके ले गए लास्ट में, है ना। अगर हमारा कुछ है मुद्दा है हिंदुत्व का तो केवल योगी जी के पास। ऐसा सन्यासी बैठा जिसकी जेब नहीं है, जिसके कफन में जेब ना हो, अपना जेब ना हो जो ले जाए किसी चीज को चुराने के लिए, तो Akhilesh Yadav केवल टोटी चोर है, कुछ नहीं है, खत्म है मामला साफ। केवल अनिल शर्मा जिंदाबाद और योगी मोदी जिंदाबाद। जय श्री राम।
मेरे साथ कुछ महिलाएं भी हैं, उनसे भी जानेंगे कि वो यहाँ पे अपने आप को कितनी सुरक्षित महसूस करती हैं, कितना सुरक्षित महसूस करती हैं आप?
हम अपने आप को बहुत सुरक्षित महसूस करते हैं। हमारी बहन बेटियां बहुत सुरक्षित हैं। कभी भी मार्केट में देर से, स्कूल से, कहीं से भी आ जा सकती हैं, कोई चिंता की बात नहीं है।
आप कितना सुरक्षित महसूस करती हैं?
बहुत सुरक्षित करते हैं हम।
आप सभी यहाँ सुरक्षित महसूस करती हैं। बहुत सारी योजनाएं भी लागू की गई हैं केंद्र सरकार की तरफ से, उसे यहाँ पे कितना पूरा किया गया? टॉयलेट की सुविधा की बात करें,
सभी लाभ हैं, ये सारे लाभ हैं, ये टॉयलेट वगैरह भी है और वैसे चिकित्सा का मकान के भी शिकारपुर में ही सबसे ज़्यादा आवास योजना का रहा है।
सब कुछ है, सब कुछ है योगी राज में, योगी ही राज आना चाहिए।
तो योगी जी की राज में महिलाएं सुरक्षित है। प्रियंका गांधी भी बहुत बड़े-बड़े वादे कर रही हैं कि मैं लड़की हूँ, लड़ सकती हूँ, महिलाओं को भी टिकट दे रही हैं, चालीस प्रतिशत आरक्षण उनके उसमें है, बहुत सारे बड़े-बड़े वादे, स्कूटी दे रही हैं, लैपटॉप दे रही हैं। तो प्रियंका गांधी को कुछ कहना चाहेंगे आप?
जी, यदि वो सत्ता में आएंगी तभी तो देंगी, तब कांग्रेस का यहाँ कुछ है ही नहीं तो मिलेगा क्या? और दूसरी बात, जिन बहनों को वो टिकट दे रही हैं उन बहनों को कोई जानता भी नहीं है। अब उन्हें एक साथ आप टिकट पकड़ा दोगे तो वो कहाँ, जनता भी नहीं पहचान पाएगी उनको।
वो गरजने वाले बादल हैं, बरसने वाले नहीं है। वो बस कहते हैं, करते कुछ नहीं है।
तो वो, वो, वो का मतलब क्या है? इशारा प्रियंका गांधी की तरफ है?
साथ में राहुल जी की तरफ भी है।
अच्छा, भाई बहन दोनों को इशारा कर रहे हैं कि बस गरज रहे हैं, बरसेंगे नहीं, है ना? आप क्या
नहीं मैडम, हम नहीं जानते उन लोगों को।
अच्छा, जानते ही नहीं है। योगी जी को जानती हैं?
योगी जी, योगी जी को जानते हैं, मोदी जी को जानते हैं और किसी नहीं, नहीं।
राहुल गांधी को जानती हैं? Akhilesh Yadav को? किसी को भी नहीं जानती। Akhilesh Yadav को भी नहीं जानती।
योगी मोदी जय सिया राम, ये तीनों हैं।
योगी मोदी जय
बस तीन ही नाम, योगी मोदी जय श्री राम।
मथुरा में मंदिर बनेगा।
जी, तो बिल्कुल महिलाओं के लिए ये आस्था का विश्वास होता है। काशी विश्वनाथ कॉरिडोर, अयोध्या का मंदिर, मुद्दे बहुत सारे हैं, तो महिलाओं को लुभाने की कोशिश लेकिन की जा रही है, लेकिन संतुष्ट है आप?
मोदी के राज में हम यहाँ खड़े हैं, मोदी के राज में खड़े हैं यहाँ। कोई महिला घर से निकलती नहीं थी, निकलने नहीं देती थी। घर वाले भी ये कहते चोला चूल्हे से का, काम कर लो और कहीं मन जाओ।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया बातचीत करने के लिए। यहाँ की महिलाएं तो कह रही हैं कि वो राहुल गांधी को नहीं जानती, वो Akhilesh Yadav को नहीं जानती, वो तो बस
इतने बड़े नेता को जानने की जरूरत नहीं है। यहाँ के जो छोटे लीडर नेता हैं कांग्रेस के लोग, उनको नहीं जानते तो उनको कहाँ पहचानेंगे। एक फली छोटी सी स्टार्ट होती है जब भी लोग जानते हैं। हमको एक ऐसी सरकार चाहिए जो सबके साथ रहे, सबके विकास में रहे। ऐसा नहीं चाहिए कि जो अपने हमारे जो Akhilesh जी हैं वो अपने जब परिवार में ही संशोधन नहीं कर सकते, अपने पिताजी का एक समाज के सामने निरादर कर सकते हैं।
भाभी, भाभी जी ने तो छोड़ के bjp ज्वाइन कर लिया, अपर्णा भाभी ने।
अपर्णा भाभी, उनकी जो संघर्ष था, परिवार में जो विवाद था, उससे परेशान होने के बाद में एक ऐसे परिवार के साथ गए हैं जो सबके साथ, सबके विकास के साथ रहना चाहते हैं। हमारे जो योगी जी हैं वो सभी को अपने साथ लेना चाहते हैं। हमारे Akhilesh जो भैया कहते हैं, भैया भैया, उनका एक परिवार से मैटर नहीं सुलझ पाता, अपने पिताजी को सम्मान नहीं दे पाते तो सबको क्या सम्मान देंगे।
क्या कह रही हैं?
सारी जनता ही हमारे योगी जी का परिवार है। हमारी भाजपा में परिवारवाद नहीं है। योगी मोदी जी की जनता ही सारा परिवार उनकी।
तो परिवारवाद तो का मुद्दा समाजवादी पार्टी में चलता है देखिए, लेकिन अपर्णा भाभी तो परिवार से अलग होकर bjp में आ गई।
अब हमारी भारतीय जनता पार्टी में अच्छाइयाँ ही इतनी है कि सब लोग उसको पसंद कर रहे हैं और वहाँ पहुँच रहे हैं।
तो कहीं धीरे धीरे डिम्पल भाभी भी ना आ जाए।
ऐसा नहीं, डिम्पल भाभी का तो मैसेज आ चुका है, डिम्पल भाभी का मैसेज आ चुका है, हो सकता है हमारे यहाँ कोई दिक्कत नहीं है, सब आएंगे, सबको साथ लेके आएंगे हम, हमको कोई परिवारवाद नहीं करना है।
डिम्पल भाभी को बुलाना चाहते हैं?
साथ सबका विकास।
हाँ, डिम्पल भाभी को बुलाना
बिल्कुल बिल्कुल, जब भाभी आएंगे तो वो भी आएंगे।
<laughs> दोनों भाभी आ जाएंगी। यहाँ की जनता तो कह रही है कि वो Akhilesh Yadav को नहीं जानते, राहुल गांधी को नहीं जानते, आप जानते हैं?
नहीं, हम तो भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता हैं। भारतीय जनता पार्टी को 24 घंटे तन मन धन के साथ हैं और भारतीय जनता पार्टी ने इतने विकास कार्य करे हैं, कभी 40 सालों में नहीं हुए, 70 सालों में कांग्रेस पर आज तक कुछ नहीं हुआ। एक भी जो भी योजना भारतीय जनता पार्टी ने चलाई है, जन धन खाते खुलवाए और भी बहुत सारी मकानों के, प्रत्येक कार्यकर्ता, प्रत्येक नागरिक, प्रत्येक वर्ग के साथ खा, खाते में ही पैसा आया है, कोई भी किसी के वो नहीं है।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया बातचीत करने के लिए। आपके खाते में कभी पैसा आया, कोई सुविधा मिली?
जी, सारी सुविधाएं हमको मिल रही हैं और मैं ऐसी समाज से बिलोंग करता हूँ। ऐसी समाज के लिए जो काम भारतीय जनता पार्टी ने किए हैं वो किसी सरकार ने नहीं किए।
तो सारी सुविधाएं मिल रहे हैं। गांव में किसी तरह की कोई दिक्कत, कोई परेशानी?
जी, अब कोई दिक्कत नहीं है। पहले दिक्कतें रहती थी, शौचालय की दिक्कत रहती थी, आवास की दिक्कत रहती थी, गरीब लोग अपना मकान नहीं बना पाते थे, पर अब भाजपा सरकार में सबको छत मिल रही है। ये एक बहुत बड़ी योजना है।
मैडम, यूपी के लिए अभी बहुत लंबे टाइम तक bjp की ज़रूरत है और योगी जैसा चेहरा मैं जानूँ हिंदुस्तान में किसी और सीएम का मुश्किल ढूंढ पाऊँ। संत हैं, महात्मा हैं, मैं तो कहूँगा आज की राजनीति के चाणक्य हैं, जिन्होंने सिकंदर को, चाणक्य ने सिकंदर को वहाँ रोक दिया था, विदेशी शासक को, जो विश्व जगह स्वप्न लेकर आया था, और यहाँ जो आताताई थे उनसे निपटे थे। तो योगी जी तो एक भगवान ने भगवान वेश में स्वयं अपने अंश से भेजे हैं कि इतने, देखिए पाकिस्तान प्लस बांग्लादेश की आबादी यूपी की ज़्यादा है, तो इतने बड़े सूबे की कमान संभालने के लिए एक समर्थ, सामर्थ्यवान और योग्य चाणक्य जैसा व्यक्ति चाहिए, हमारे बीच मौजूद है।
तो लंबे वक्त तक के लिए योगी की जरूरत है, योगी मोदी की जरूरत है हमारे।
Yes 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 yes. लंबे वक्त तक यो, योगी की जरूरत है।
योगी और मोदी जैसे ये हिंदुस्तान में नहीं है और उन्हीं का विकास है जो आज वो सत्तर साल से कांग्रेस पे ना हुआ और इन्होंने कर दिखाया और bjp जीतेगी यहाँ से तो।
आपको क्या लगता है कौन जीतेगा?
bjp जीतेगी।
आपका भी वोट bjp की तरफ?
नहीं सर, हमारा तो हमेशा ही bjp के लिए होता है। हाँ, हम तो bjp के लिए समर्पित कार्यकर्ता हैं।
यदि योगी जी और मोदी जी 20 साल पहले मेरे भारत को मिल गए होते ना, तो ये मेरा देश हकीकत में ही सोने की चिड़िया कहा जाने वाला था। हमारे बच्चे कहते हैं कि कब था सोने की चिड़िया, मगर ये मैं यकीन के साथ कह सकता हूँ 20 साल पहले यदि योगी और मोदी जी हमें मिल जाते तो आज ये सोने की चिड़िया ही बन गए।
तो योगी मोदी जी को कोई मैसेज देना चाहेंगे कैमरे में?
हाँ, मैं तो यही कहना चाहूँगा कि भगवान उनकी लंबी उम्र करे और हमारे लिए सदा वो बस ऐसे ही हमें शिक्षा देते रहें।
और हमें अच्छी लाइन देते रहें जैसे हैं।
बिजली का ट्रांसफार्मर कभी भी फूक जाता था तो एक महीने से पहले नहीं बदलता था। वो भी जनता से पैसे उगाही होती थी तब जाके ट्रांसफार्मर आता।
पहले शिफ्ट में बिजली आती थी, रात आई तो दिन नहीं, दिन है तो रात नहीं। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया बातचीत करने के लिए। तो इस वक्त मैं मौजूद हूँ शिकारपुर विधानसभा सीट पे, शिकारपुर विधानसभा जहाँ पे bjp का बोलबाला है और यहाँ की जनता ने ये तय कर लिया है कि एक बार फिर से bjp की सरकार। इस खास शो में फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन अशोक के साथ मैं पूजा, Capital TV.